हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का JHARKHAND LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों आज है 11 फरवरी और हम लोग यहाँ पर आज झारखंड के महत्वपूर्ण करंट अफेयर क्वेश्चंस देखने वाले हैं। तो अगर आप JHARKHAND LIVE चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर SCRIBE कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स आएगा, वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों चैनल को जरूर SCRIBE कर लीजिए और डेली मॉर्निंग में यहाँ पर छः बजे करंट अफेयर्स की वीडियो आती है तो आप लोग इसे देखा करें। और साथ ही आप हमारे Telegram group में भी ज्वाइन कर लीजिए, आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप वहां पर क्लिक कर हमारा Telegram group ज्वाइन कर सकते हैं। डेली शाम के सात बजे वहां पर पीडीएफ जो है वो प्रोवाइड कर दी जाती है, तो आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं Telegram group से। तो चलिए हम लोग यहाँ पर आज ग्यारह फरवरी के झारखंड के महत्वपूर्ण करंट अफेयर क्वेश्चन देखते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, पहला प्रश्न है, हाल ही में 9 फरवरी को झारखंड के किस वीर शहीद की जयंती मनाई गई है? हाल ही में 9 फरवरी को झारखंड के किस वीर शहीद की जयंती मनाई गई है? तो इसका सही आंसर जो होगा option number B is right answer हो जाएगा। किनकी जयंती मनाई गई है? तेलंगा खड़िया की जयंती मनाई गई है 9 फरवरी को। तो option number B is right answer हो जाएगा। हाल ही में 9 फरवरी को झारखंड के आ, किस वीर की शहीद की जयंती मनाई गई है? तो तेलंगा खड़िया की जयंती मनाई गई है। चलिए डिटेल्स में यहाँ पर देख लेते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, वीर शहीद तेलंगा खड़िया की दो सौ चौदहवीं जयंती 9 फरवरी को मनाई गई। उनका जन्म 9 फरवरी 1806 ईस्वी को हुआ था। तो option number B is right answer हो जाएगा। हाल ही में तेलंगा खड़िया की 9 फरवरी को जयंती मनाई गई है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है, तेल संरक्षण के लिए वॉकथॉन कार्यक्रम का आयोजन किसके द्वारा किया गया है? तेल संरक्षण के लिए वॉकथॉन कार्यक्रम का आयोजन किसके द्वारा किया गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा option number B is right answer हो जाएगा। किसके द्वारा? गेल इंडिया के द्वारा इसका आयोजन किया गया है वॉकथॉन कार्यक्रम का। तो option number B is right answer हो जाएगा। तेल संरक्षण के लिए वॉकथॉन कार्यक्रम का आयोजन किसके द्वारा किया गया है? तो गेल इंडिया के द्वारा किया गया है। चलिए डिटेल्स में यहाँ पर देख लेते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय भारत सरकार और गेल इंडिया की ओर से तेल और गैस संरक्षण के लिए वॉकथॉन का कार्यक्रम आयोजन रांची में किया गया। इसका सही आंसर जो होगा option number B is right answer हो जाएगा। वॉकथॉन कार्यक्रम का रांची में किसके द्वारा आयोजन किया गया है? गेल इंडिया के द्वारा आयोजन किया गया है तेल संरक्षण के लिए। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है, झारखंड के किस चिकित्सक ने लाइडेनबर्ग नीदरलैंड के मेडिकल कॉलेज में आयोजित सेमिनार में भाग लिया है? झारखंड के किस चिकित्सक ने लाइडेनबर्ग नीदरलैंड के मेडिकल कॉलेज में आयोजित सेमिनार में भाग लिया है? तो इसका सही आंसर जो होगा option number C is right answer हो जाएगा। किसने भाग लिया है? डॉक्टर ओम प्रकाश ने भाग लिया है। तो option number C is right answer हो जाएगा। झारखंड के डॉक्टर ओम प्रकाश ने लाइडेनबर्ग नीदरलैंड के मेडिकल कॉलेज में आयोजित सेमिनार में उन्होंने भाग लिया है। चलिए डिटेल्स में यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर डिटेल्स में देख लीजिए, लाइडेनबर्ग नीदरलैंड के मेडिकल कॉलेज में आयोजित सेमिनार में मैक्सिलोफेशियल चिकित्सक डॉक्टर ओम प्रकाश ने हिस्सा ली है और इन्होंने यहाँ पर जो है वो टीएमजे से संबंधित समस्या पर अपने विचार का व्याख्यान दिए हैं। तो option number C is right answer हो जाएगा। डॉक्टर ओम प्रकाश ने यहाँ पर झारखंड के चिकित्सक हैं जो कि लाइडेनबर्ग नीदरलैंड के मेडिकल कॉलेज में आयोजित आयोजित सेमिनार में भाग लिए हैं। तो option number C is right answer हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है, छात्रों के लिए उन्मुखीकरण कार्यक्रम की शुरुआत झारखंड के किस विश्वविद्यालय में की गई है? छात्रों के लिए उन्मुखीकरण कार्यक्रम की शुरुआत झारखंड के किस विश्वविद्यालय में की गई है? तो इसका सही आंसर जो होगा option number C is right answer हो जाएगा, बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में। कहाँ पर इसकी शुरुआत की गई है? बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में उन्मुखी कार्यक्रम का शुरुआत किया गया है। तो option number C is right answer हो जाएगा। छात्रों के लिए उन्मुखीकरण कार्यक्रम की शुरुआत झारखंड के बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में इसकी शुरुआत की गई है। चलिए डिटेल्स में यहाँ पर देख लेते हैं इसके बारे में। तो बिरसा कृषि विश्वविद्यालय के कृषि स्नातक छात्रों के लिए लर्निंग प्रोग्राम शुरू किया गया है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसी आईसीएआर के निर्देश पर देश के सभी कृषि कॉलेजों के लिए यहाँ पर जो है वो इसे अनिवार्य किया गया है। इस कार्यक्रम के अनुसार इस वर्ष में लाभकारी कृषि के तीन अवयव को शामिल किया गया है, जिसमें से छात्रों को किसी दो के कार्य का अनुभव लेकर, जिसमें से किसी दो का यहाँ पर जो है वो क्या करना है, अनुभव लेकर संबंधित प्रोजेक्ट बनाना होगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी इज राइट आंसर हो जाएगा। उन्मुखी कार्यक्रम का शुरुआत किस विश्वविद्यालय में किया गया है? बिरसा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, बिरसा कृषि विश्वविद्यालय में किया गया है और ये भारत के सभी कृषि विश्वविद्यालय जितने सारे हैं उनमें यह कार्यक्रम लागू किया गया है। तो option number C is right answer हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य के नए विधायकों के लिए दो दिवसीय प्रबोधन प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन कहाँ किया जाएगा? झारखंड राज्य के नए विधायकों एवं मंत्रियों के लिए दो दिवसीय प्रबोधन प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसका सही आंसर जो होगा option number B is right answer हो जाएगा। इसका आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? रांची में इसका आयोजन किया जाएगा। तो option number B is right answer हो जाएगा। झारखंड राज्य के नए विधायकों के लिए दो दिवसीय प्रबोधन प्रशिक्षण कार्यक्रम का आयोजन रांची में किया जाएगा। ठीक है, तो option number B is right answer हो जाएगा। यहाँ पर प्रबोधन प्रशिक्षण कार्यक्रम क्या है, चलिए उसके बारे में यहाँ पर डिटेल्स में देख लेते हैं।
तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, पांचवी झारखंड विधानसभा के कैबिनेट मंत्री और विधायकों को संसदीय भाषा में प्रभावशाली तरीके से विधानसभा में जन सरोकार के मुद्दों को उठाने के गुर सिखाया जाएगा। इसके लिए 11 और 12 फरवरी को दो दिवसीय प्रबोधन प्रशिक्षण कार्यक्रम प्रोजेक्ट भवन रांची में आयोजित किया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका जो होगा, यहाँ पर बी इज राइट आंसर हो जाएगा। इसका आयोजन कहाँ पर किया जाएगा? रांची में किया जाएगा प्रबोधन प्रशिक्षण कार्यक्रम राज्य के विधायक एवं मंत्रियों के लिए। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। और अगला प्रश्न है, रांची रेल मंडल के किस स्टेशन को पूरी तरह से कंप्यूटराइज्ड स्टेशन बनाया गया है? रांची रेल मंडल के किस स्टेशन को पूरी तरह से कंप्यूटराइज्ड स्टेशन बनाया गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा option number A is right answer हो जाएगा। गोविंदपुर स्टेशन को। किस स्टेशन को? गोविंदपुर स्टेशन को पूरी तरह से अब कंप्यूटराइज्ड स्टेशन इसे बनाया गया है, घोषित किया गया है। तो option number A is right answer हो जाएगा। रांची रेल मंडल के गोविंदपुर स्टेशन को पूरी तरह से कंप्यूटराइज्ड स्टेशन बनाया गया है। चलिए डिटेल्स में देख लेते हैं इसके बारे में यहाँ पर। तो जैसा कि ये देख पा रहे हैं, हटिया ओरगा रेलखंड स्थित गोविंदपुर स्टेशन पूरी तरह से कंप्यूटराइज्ड हो गया है। यह हटिया से राउरकेला रेलखंड के बीच गोविंदपुर ऐसा पहला स्टेशन है जहां ट्रेनों का परिचालन पूरी तरह से कंप्यूटराइज्ड सिस्टम से होगा। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर ए इज राइट आंसर हो जाएगा। रांची रेल मंडल के गोविंदपुर स्टेशन को पूरी तरह से कंप्यूटराइज्ड स्टेशन घोषित किया गया है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। और अगला प्रश्न है, आंसर ऑफ द डे है यहाँ पर। कल जो आपसे प्रश्न पूछा गया था, झारखंड के किस जिले ने देश भर में शीर्ष पांच आकांक्षी जिलों में जिलों की सूची में अपनी जगह बनाई है? झारखंड के किस जिले ने देश भर में शीर्ष पांच आकांक्षी जिलों की सूची में अपनी जगह बनाई है? तो इसका सही आंसर जो होगा option number C is right answer हो जाएगा, लातेहार जिला ने। आप लोगों ने बहुत से यहाँ पर जो कमेंट किए थे, मैक्सिमम लोग इसका सही आंसर कमेंट किए थे। ठीक है, इसका सही आंसर जो होगा option number C is right answer हो जाएगा। लातेहार जिला ने यहाँ पर देश भर में यहाँ पर शीर्ष पांच आकांक्षी जिलों की सूची में अपनी जगह बनाई है। तो लातेहार को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ था। चलिए डिटेल्स में यहाँ पर देख लेते हैं। तो शिक्षा के क्षेत्र में तेजी से विकास के लिए झारखंड के लातेहार को जिले के देश भर में आकांक्षी जिलों में तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। नीति आयोग द्वारा जारी सूची में शीर्ष पांच जिलों में देश में सबसे पहले स्थान पर त्रिपुरा का दलाई जिला, सूची में उड़ीसा के दो जिले रायगढ़ दूसरा और कंधमाल चौथे स्थान पर रहा है एवं हरियाणा का एक जिला पांचवें स्थान पर रहा है। तो कुल यहाँ पर लातेहार जिला को एक रुपये एक करोड़ रुपये की यहाँ पर जो है वो प्रोत्साहन राशि देगी केंद्र सरकार लातेहार जिले को। ठीक है, तो कुल यहाँ पर एक करोड़ रुपये का प्रोत्साहन राशि केंद्र सरकार द्वारा दिया जाएगा लातेहार जिला को। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो होगा आपका सी इज राइट आंसर हो जाएगा। लातेहार जिले को शीर्ष, देश के शीर्ष यहाँ पर जो है वो आकांक्षी जिलों में, शीर्ष पाँच आकांक्षी जिलों में इसे शामिल किया गया है। चलिए और यहाँ पर डिटेल्स में देख लेते हैं ये आकांक्षी यहाँ पर योजना क्या है। तो इस कार्यक्रम के तहत जिले के समग्र सुधार के लिए है, जिसमें स्वास्थ्य जिसमें स्वास्थ्य और पोषण, शिक्षा, कृषि, जल संसाधन, वित्तीय समावेशन और कौशल विकास, सड़क, जल उपलब्ध कराना है। तो इसमें संपूर्ण विकास यहाँ पर डेवलपमेंट किया जाता है और इसी तब इसे जाकर यहाँ पर आकांक्षी योजना में इसे शामिल किया जाता है। तो यहाँ पर जो है वो अब सही आंसर जो होगा option number C is right answer हो जाएगा। लातेहार जिला को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और आज का प्रश्न देख लेते हैं यहाँ पर क्वेश्चन ऑफ द डे. आज का प्रश्न है, आदिवासी दर्शन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कब किया गया है? आदिवासी दर्शन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कब किया गया है और कहाँ किया गया है, ये आपको कमेंट करके बताना है। यहाँ पर आपके चार ऑप्शन है, बारह जनवरी, पंद्रह जनवरी, सत्रह जनवरी या फिर इक्कीस जनवरी। तो इन चार ऑप्शन में से आपको कमेंट करके बताना है कि आदिवासी दर्शन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कब किया गया है और कहाँ किया गया है, ये दोनों आप लोग कमेंट करिएगा। ठीक है, तो कोशिश करिएगा इसका सही आंसर कमेंट करने की। तो यहाँ पर ये थी आज की झारखंड की महत्वपूर्ण करंट अफेयर क्वेश्चंस और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो जो है पसंद आई होगी, तो जरूर लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि अन्य लोग भी जुड़ सकें और झारखंड के महत्वपूर्ण करंट अफेयर क्वेश्चंस देख सकें।